प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस video के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया video पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
अल्फा ओमेगा आदि और अंत, अनंत काल से ईश्वर तेरी आराधना, आराधना।
लोकगीत गाएगा।
हालेलुया, आराधना,
स्टार्ट।
हालेलुया। अल्फा ओमेगा आदि और अंत, अनंत काल से ईश्वर तेरी आराधना, आराधना। हालेलुया, आराधना, हालेलुया। यहोवा शालोम तेरा नाम है, हमेशा शांति देता है। यहोवा शालोम तेरा नाम है, हमेशा शांति देता है। मुझको, मुझको कभी नहीं छोड़ेगा, मुझको कभी नहीं त्यागेगा, मुझको कभी नहीं छोड़ेगा, मुझको कभी नहीं त्यागेगा। हरी चराइयों में ले चलता, हरी चराइयों में ले चलता।
ഹലോ സ്വീറ്റ്ഹാർട്ട്. നോ, ഇല്ല.
अल्फा ओमेगा आदि और अंत, अनंत काल से ईश्वर तेरी आराधना, आराधना।
ഒരു മിനിറ്റ്, ഞാൻ ഇതിൻ്റെ അടുത്ത്
हालेलुया, आराधना, हालेलुया। यहोवा रफा तेरा नाम है, हमेशा चंगाई देता है।
यहोवा राफा तेरा नाम है, हमेशा चंगाई देता है। यहोवा यिरे तेरा नाम है, हमेशा उपाय करता है। यहोवा यिरे तेरा नाम है, हमेशा उपाय करता है। हरी चराइयों में ले चलता, हरी चराइयों में ले चलता। अल्फा ओमेगा आदि और अंत, अनंत काल से ईश्वर तेरी आराधना आराधना। हालेलुया आराधना
പാടാനുള്ള.
हालेलुया। यहोवा निसी तेरा नाम है, हमेशा विजय देता है। यहोवा निसी तेरा नाम है, हमेशा विजय देता है। मुझको कभी नहीं छोड़ेगा, मुझको कभी नहीं त्यागेगा, मुझको कभी नहीं छोड़ेगा, मुझको कभी नहीं त्यागेगा। हराई चराइयों में ले चलता, हरी चराइयों में ले चलता। अल्फा ओमेगा आदि और अनंत, अनंत काल से ईश्वर तेरी आराधना आराधना। हालेलुया। परमेश्वर नाम की महिमा हो।
प्रभु का नाम का महिमा हो। और अगला गीत कोई भाई बहन लोग तैयार है तो आगे आइए और प्रस्तुत कीजिए।
जय मसीह की अंकल जी।
और नीरी और अ, मान्ना तैयार है, I hope they are ready. Okay Ekta आप अ, तैयार है?
जय मसीह के अंकल जी। जी।
अ, जय मसीह की शुरुआत करो।
प्रभु का महिमा के लिए।
धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊँगा हे यीशु मेरे खुदा, उपकार तेरे हैं बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊँगा हे यीशु मेरे खुदा, उपकार तेरे हैं बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। योग्यता से बढ़ के दिया है अपनी दया से तूने मुझे, योग्यता से बढ़ के दिया है अपनी दया से तूने मुझे, मांगने से ज्यादा मिला मुझे, आभारी हूँ प्रभु मैं। मांगने से ज्यादा मिला मुझे, आभारी हूँ प्रभु मैं। धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा, हे यीशु मेरे खुदा, उपकार तेरे हैं। सच्चा जिंदा खुदा है तुझ पर ही भरोसा मेरा, तू है सच्चा जिंदा खुदा, है तुझ पर ही भरोसा मेरा। सेवा पूरी करके पाऊं इनाम, प्रभु ऐसा दो वरदान। सेवा पूरी करके पाऊं इनाम, प्रभु ऐसा दो वरदान। धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा, हे यीशु मेरे खुदा, उपकार तेरे हैं बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। धन्यवाद धन्यवाद अंकल जी। आप।
बहुत बहुत धन्यवाद बहन सुंदर गीत के लिए। परमेश्वर के नाम की महिमा हो। और भी हमारे पास वक्त है, भाई बहनों का स्वागत है गीत गाने के लिए।
भाई बहन समय
इस ब्रदर हम अ, एक गीत गाना चाहते हैं।
अ, एडवर्ड ब्रदर, मोनिका बहन, स्वागत है आप लोगों का, स्वागत है।
तेरे ही नाम की गाते हैं स्तुति मिलकर सारे स्वर्ग में। वो गाते तू है पवित्र जो था और है और जो आने वाला है। आदर और महिमा मिले तुझे ही, योग्य तू ही सदा। लेकिन प्रभु चाहता है तू ये मुझ पापी से गाऊँगा मैं हालेलुया, हालेलुया, होसन्ना। मैं सिर्फ प्रभु तेरे लिए, हालेलुया, हालेलुया।
बहुत बहुत धन्यवाद बहन सुंदर गीत के लिए। परमेश्वर के नाम की महिमा हो। आपने सुंदर गीत गा के परमेश्वर के नाम की महिमा की है।
भाई एक गीत गा रहे हैं।
जी ब्रदर, स्वागत है।
धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊँगा, हे यीशु मेरे खुदा, उपकार तेरे बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। योग्यता से बढ़ के दिया है अपनी दया से तूने मुझे, योग्यता से बढ़ के दिया है अपनी दया से तूने मुझे मांगने से ज्यादा मिला मुझे, आभारी हूँ प्रभु में। मांगने से ज्यादा मिला मुझे, आभारी हूँ प्रभु में। धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊँगा, हे यीशु मेरे खुदा, उपकार तेरे बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। तू है जिंदा सच्चा खुदा, है तुझ पर ही भरोसा मेरा। तू है जिंदा सच्चा खुदा, है तुझ पर ही भरोसा मेरा। सेवा पूरी करके पाऊँ इनाम, प्रभु ऐसा दो वरदान। सेवा पूरी करके पाऊँ इनाम, प्रभु ऐसा दो वरदान। धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊँगा, हे यीशु मेरे खुदा, उपकार तेरे बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। परमेश्वर के धन्य नाम की महिमा हो। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद ब्रदर सुंदर गीत के लिए। परमेश्वर के नाम की और परमेश्वर ने कार्य किए हैं उनके लिए करोड़ों करोड़ों धन्यवाद हमको देना चाहिए। हमारे बीच में निरक्षणा, निरीक्षणा मैडम जी हैं, वे गीत गाकर परमेश्वर के नाम की महिमा करेगी। मैडम जी आपका स्वागत है।
जय मसीह की सभी को परमेश्वर की महिमा के लिए एक गाना गाना चाहती हूँ। ये गाना जब कभी मैं अ, गाती हूँ हमेशा न्यू नया लगता है, क्योंकि ये एक ही एकलौता गाना मुझे लगता है कि प्रभु हमसे बोल रहे हैं। ये बात कभी स्तुति का है, आराधना का है, हम प्रभु को देते हैं, मगर ये प्रभु हमसे बोल रहे हैं। बहुत आश्वासन अ, देने वाली बात है, वो गाना है, अच्छा लगता है, यही मैं प्रस्तुत करना चाहती हूँ। सबको वेल नोन गाना है। <clears throat> करता हूँ मैं तेरी चिंता, तू क्यों चिंता करता है।
करता हूँ मैं तेरी चिंता, तू क्यों चिंता करता है? आंसुओं के घाटियों में हाथ न छोड़ूँगा तेरा। आंसुओं के घाटियों में हाथ न छोड़ूँगा तेरा। मेरी महिमा तू देखेगा, खुद को मेरे हाथों में दे दे। तेरी मही मेरी महिमा तू देखेगा, खुद को मेरे हाथों में दे दे। अपनी शक्ति मैं तुझको देता हूँ, चलाऊँगा हर दिन इसी जहाँ में। अपनी शक्ति मैं तुझको देता हूँ, चलाऊँगा हर दिन इसी जहाँ में। करता हूँ मैं तेरी चिंता, तू क्यों चिंता करता है? सभी तुझको बोलेंगे तो भी, क्या मैं तुझे भूलूँगा कभी? सभी तुझको बोलेंगे तो भी, क्या मैं तुझे भूलूँगा कभी? अपने हाथों में तुझको उठाकर चलाऊँगा हर दिन अपनी कृपा में। अपने हाथों में तुझको उठाकर चलाऊँगा हर दिन अपनी कृपा में। करता हूँ मैं तेरी चिंता, तू क्यों चिंता करता है? कार्य क्यों न करूँगा? इब्राहिम का मैं परमेश्वर हूँ, अद्भुत कार्य क्यों न करूँगा? लाल सागर में रास्ता दिया, आज फिर देने के मैं योग्य हूँ। लाल सागर में रास्ता दिया, आज फिर देने के मैं योग्य हूँ। करता हूँ मैं तेरी चिंता, तू क्यों चिंता करता है?
आंसुओं के घाटियों में हाथ ना छोड़ूँगा तेरा। आंसुओं के घाटियों में हाथ ना छोड़ूँगा तेरा। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद मैडम जी सुंदर गीत के लिए। ये परमेश्वर का एक महान वायदा और संदेश से हमारे लिए भरा हुआ एक गीत। चिंता करने की आवश्यकता नहीं, प्रभु कहते हैं मैं तुम्हारी चिंता कर। परमेश्वर आपको मैडम जी आशीष करे। अभी हमारे बीच में अशोक अंकल हैं रोसेरा बिहार से, आपका स्वागत है गीत गाने के लिए। ब्रदर अशोक।
जी जी जी। तू प्यार का सागर सागर दया का तू है। तू प्यार का सागर सागर दया का तू है। तेरे प्यार के सागर में हम तैरना चाहते हैं। तेरे प्यार के सागर में हम तैरना चाहते हैं। तू प्यार का सागर सागर दया का तू है। गहराई मिले सागर की, ऊंचाई मिले आसमां की। गहराई मिले सागर की, ऊंचाई मिले आसमां की। पर कोई नाप ना पाएगा गहराई तेरे प्यार की, पर कोई नाप ना पाएगा गहराई तेरे प्यार की। तू प्यार का सागर, सागर दया का तू है। तू प्यार का सागर, सागर दया का तू है। परमेश्वर होने पर भी तू मानव रूप धारण किया।
परमेश्वर होने पर भी तू मानव रूप धारण किया। प्रभु तेरे इसी प्यार ने हमको दीवाना बनाया। प्रभु तेरे इसी प्यार ने हमको दीवाना बनाया। तू प्यार का सागर, सागर दया का तू है। तू प्यार का सागर, सागर दया का तू है। तेरे प्यार के सागर में हम तैरना चाहते हैं। तेरे प्यार के सागर में हम तैरना चाहते हैं। तू प्यार का सागर, सागर दया का तू है। तू प्यार का सागर, सागर दया का तू है। Thank you sir, thank you for opportunity.
बहुत बहुत धन्यवाद अंकल और आंटी जी सुंदर गीत के लिए। सचमुच वो परमेश्वर के प्यार ने हमको क्या है, पागल कर दिया है, दीवाना बना दिया है। इसीलिए तो हम लोग अपना समय आज जो लोग यूँ ही गुजार रहे हैं, प्रभु ने नेट दिया आज सबको बराबर एक बैलेंस कराते हैं सबको, एक जीबी नेट डेढ़ जीबी, कोई ऐसी फिजूल कर रहा है, लेकिन हम दीवाने लोग प्रभु के वचन को सुनने के लिए आज अभी आ, हमारे पास दो मिनट हैं। भाई संतोष ने गुजारिश की है, समय के अंदर आप आ, गीत गाएँ, प्रभु की नाम की महिमा करें। स्वागत है ब्रदर संतोष भाई, ब्रदर संतोष पालरिया।
की प्रभु की महिमा के लिए गीत गाएँगे। तन मन और धन उसे दो, अपने यीशु को सभी कुछ दो, क्योंकि उसी के द्वारा उद्धार पाना है। जीती आत्मा का दान उसे दो, तन मन और धन उसे दो। अगर यीशु के बनना चाहो, कुछ करके दिखाना होगा, कर यीशु के बनना चाहो, कुछ करके दिखाना होगा, खुद बचना काफी नहीं है, औरों को बचाना होगा। दिल में पहली जगह उसे दो, अपने यीशु को सब कुछ दो, क्योंकि उसी के द्वारा आत्मा का दान उसे दो। खाने गाने और धन उसे दो। परमेश्वर के नाम की महिमा।
बहुत बहुत धन्यवाद ब्रदर, आपने एक सुंदर गीत गा के तन मन और धन उसे दो, है ना, ये गीत गा के एक संदेश भी दिया हम सबको कि हमें मन और तन उसके साथ में धन भी देने की आवश्यकता है। परमेश्वर के नाम की महिमा हो। सभी भाई बहनों ने गीत गाकर जो परमेश्वर की आराधना की, परमेश्वर आपको आशीष करें। अभी समय है, हम लोग वचन में जाएँगे। हमारे जनप्रिय गुरुजी डॉक्टर जॉनसन सी फिलिप सर हैं। सर का ग्वालियर बिलीवर्स असेंबली बीडीटीआई की ओर से हम सभी जुड़े हुए भाई बहनों की तरफ से हार्दिक स्वागत करते हैं। सर, आप हमें संपुष्ट परिवार के ऊपर हमें सिखाते चले आ रहे हैं, हम लोग सीखते चले आ रहे हैं। हम लोग चरित्र कथा जो आदम और हमारे आदि माता पिता की हम लोग सुनते चले आ रहे हैं, हम लोग कैसे उनकी कथाओं को अपने परिवार में बताएँ और अपने परिवार को संपुष्ट बनाइए, हम लोग सुनते चले आ रहे हैं। आइए हम लोग आगे क्लास में जाएँगे। मैं आग्रह करना चाहता हूं, हमारे बीच में ब्रदर माइकल हैं अंबाला से, वे हमें प्रार्थना में अगुवाई करेंगे। भाई Michael, please lead us in beginning prayer.
जी भाई, मेरी आवाज आ रही है आपको?
Yes brother, आ रही है आवाज। जी अंकल।
आइए हम प्रार्थना करेंगे। अपनी आँखों को बंद करें, अपने सरों को प्रभु के सामने झुकाएँ। हे हमारे स्वर्गीय पिता, प्रभु यीशु मसीह में हमारे आसमानी बाप, शुक्रगुजारी के साथ तेरे हजूरी में अपने सरों को झुकाते हैं, तुझे हृदय हृदय से धन्यवाद देती हैं प्रभु।
धन्यवाद करते हैं आज के दिन के लिए। प्यारे प्रभु, पूरा दिन तूने हमारी हिफाजत की। तू विश्वास योग्य है जो हर दिन हमारे बोझ को उठाता है, हर दिन अपनी मुट्ठी खोलता है, रोज की रोटी हमें देता है और हर दिन आने में जाने में हमारी हिफाजत करता है। हम तेरे शुक्रगुजार हैं प्रभु, आज हम तेरी आराधना करने पाए और एक बार फिर तूने हम सबको इकट्ठा किया है अपने नाम के निमित्त। प्यारे प्रभु, हम उस आत्मिक खुराक को लेना चाहते हैं जो तू अपने दास के द्वारा हमें देना चाहता है। प्रभु, हम विनती करते हैं हाथ जोड़कर, जितने हम बैठे हैं प्रभु, हमारा ध्यान, हमारा मन केवल केवल तेरे वचन की ओर रहे। तेरे दास को तेरे हाथों में देते हैं, पवित्र आत्मा से भर दे प्रभु। जो वचन दिया जाए वो हमारे आत्मिक जीवन के लिए लाभदायक हो। प्यारे प्रभु, तमाम बातें सामान्य रहें, नेट की कोई समस्या ना आए, आवाज की कोई समस्या ना आए, हम अच्छी रीति से प्रभु तेरे वचनों को सुन सकें। ये सब कुछ प्रभु यीशु के पवित्र नाम में होकर मांगते हैं, आमीन।
आमीन। बहुत बहुत धन्यवाद अंकल प्रार्थना करने के लिए।
आमीन।
अभी समय है, हम सब भाई बहन बड़ी इत्मीनान के साथ में परमेश्वर के वचन को सुनेंगे। आगे के समय को गुरु जी के हाथ में समर्पित करता हूँ।
शुक्रिया शास्त्री जगवीर, इस अवसर के लिए मैं प्रभु को धन्यवाद देता हूँ। हम लोग पिछले कुछ हफ्तों से ये देख रहे थे कि प्रभु के वचन की जो चरित्र कथाएँ हैं, प्लस उसके अलावा और भी कई कहा-, कथाएँ प्रभु के वचन में हैं, किस तरह से बच्चों को ये कहानियाँ सुनाएँ। ये उस अध्ययन का कि अध्ययन की आखिरी कड़ी है, जहाँ, आ, एक्चुअली मैंने पिछले हफ्ते ही क्लोज कर दिया था, लेकिन कई लोगों का पत्र आया जिसके आधार पर मुझे लगा कि एक कड़ी और बहुत जरूरी है, इसलिए ये आखिरी कड़ी है। आ, कई लोगों का जो पत्र आया था वो ये है कि शास्त्री अंकल ये तो समझ गए कि जब हम प्रभु का वचन पढ़ते हैं तब वचन के साथ-साथ डायरी और पेन लेकर बैठना जरूरी है, जिससे कि पवित्र आत्मा मन में जो भी प्रकाश देते हैं उस प्रकाश को नोट किया जा सके। लेकिन एक बात बताइए कि कुछ ऐसा हम अतिरिक्त कर सकते हैं क्या?
जिससे कि वो प्रकाश हमको जो मिलता है उसको हम आ, अच्छी तरह से पहचान सकें, या जिससे कि एक नया नवेलिया जो नवेला व्यक्ति है उसको भी परमेश्वर के वचन से प्रकाश मिल सके। ये प्रश्न मुझे बहुत अच्छा लगा और मुझे लगा कि हाँ, वाकई में एक महत्वपूर्ण कड़ी तो मैं छोड़ गया था कि एक नया नवेला व्यक्ति जब प्रभु का वचन लेकर बैठता है तब उसको उतना प्रकाश नहीं मिल पाता है जितना कि अनुभवी व्यक्तियों को मिलता है, और इसलिए उसको जो प्रकाश मिल रहा है उसको पहचानने के लिए और प्रकाश मिल सके उसके लिए उसे क्या-क्या करना चाहिए, आज मैं ये बात आपके सामने रखना चाहता हूँ। लेकिन उसके पहले मैं फिर से याद दिला दूँ कि प्रभु के वचन की कहानियों को यांत्रिक रूप से अपने बच्चों को यदि आप सुनाते हैं, सिखाते हैं, तो आप जैसा सोच रहे हैं वो मकसद पूरा नहीं होता है। कहानियों का जो अर्थ है, उसका जो असली असली उसका जो मतलब है, प्रभु का वचन उसका जो मतलब देता है, या वचन के प्रकाश में उस चरित्र कथा का या उड़ाऊ पुत्र जैसे जो काल्पनिक कथा है, प्रभु यीशु ने बहुत सारी काल्पनिक कथाएँ सुनाई थी जिनको हम उपमा या दृष्टांत कहते हैं। इन सबके पीछे जो मतलब है, हमें कहानी की तह में जाकर वो मतलब समझकर वो अपने बच्चों को बताना है। और हमारी मदद के लिए प्रभु ने जो दृष्टांत बताए थे, इनमें से कई दृष्टांतों की व्याख्या भी दी है। उदाहरण के लिए बीज बोने वाले के बारे में जब प्रभु ने बताया था, तब उसकी व्याख्या भी बताई थी। इस तरह से प्रभु ने जो कई उपमाएँ या दृष्टांत दिए थे, इनकी व्याख्या भी प्रभु ने बताई थी। उसके आधार पर भी हम इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं कि प्रभु ने जो दृष्टांत सुनाए या प्रभु के वचन में जहां भी दृष्टांत मिलते हैं हमको, या प्रभु के वचन में जो चरित्र कथाएँ हैं, वे सिर्फ मनोरंजन के लिए नहीं लिखे गए, बल्कि उसके पीछे जो, जो पाठ है वो पाठ हम समझे उसके लिए वो दिए गए हैं।
चूँकि भाइयों ने और एक आध बहन ने भी ये पूछा है कि हम क्या करें, तो मैं इतना तो मैंने बता दिया है कि बाइबल रखें, एक डायरी रखें और उसके साथ एक पेन जरूर रखें। आज मैं कुछ ऐसे प्रश्न आपके सामने रख रहा हूँ जिनको नोट करते चले जाएँ, और जब आप प्रभु के वचन से किसी चरित्र कथा को पढ़ें या किसी दृष्टांत को पढ़ें तो ये प्रश्न अपने आप से पूछ लें। उदाहरण के लिए पहला प्रश्न है कि ये जो चरित्र कथा मैंने अभी प्रभु के वचन से अभी अभी जो चरित्र कथा मैंने पढ़ी है या जो दृष्टांत मैंने पढ़ा है, इसमें कोई शाश्वत सत्य छुपा हुआ है क्या? आप पूछेंगे शाश्वत सत्य क्या? शाश्वत सत्य का मतलब है वे सत्य जो हर युग में होते आए हैं, समय और काल के हिसाब से ये सत्य बदलते नहीं हैं। तो ये जो कथा, चरित्र कथा मैंने पढ़ी है या प्रभु के वचन में ये जो दृष्टांत दिया गया है, इसमें कोई शाश्वत सत्य छुपा हुआ है क्या? अब आ, सिर्फ इतना बोलूं तो सही नहीं रहेगा, इसलिए प्रभु के वचन से दो कथाएँ उठाकर आपके सामने रखकर उन कथाओं से ये जो प्रश्न मैंने पूछे हैं इसका उदाहरण देता चल जाता हूँ, तो उससे समझना कुछ और आसान हो जाएगा। पहली जो चरित्र, इन दोन, दोनों में से पहला जो है वो है एक चरित्र कथा। दानियल की कहानी ले लेते हैं। दानियल की कहानी मैंने इसलिए चुन इसलिए चुनी क्योंकि लगभग सभी मसीहियों को दानियल की चरित्र कथा मालूम है कि किस तरह से नबूकदनेस्सर यहूदियों में से सबसे स्मार्ट और सबसे बुद्धिमान लोगों को ले गया और उनको आईएएस की ट्रेनिंग दी, जिससे कि वे नबूकदनेस्सर के लिए यहूदियों के ऊपर राज्य कर सके। हिंदुस्तान में भी ऐसा ही हुआ था। आईएएस ऑफिसर्स जो है उनका उपयोग करके अंग्रेज इस देश पर राज्य करते थे। तो इसके लिए जब चुन के ले गए तो उनको सर्वोत्तम रहने का स्थान, सर्वोत्तम वस्त्र, सर्वोत्तम शिक्षा और वहाँ पर बाबुल का जो सर्वोत्तम भोजन था वो उनको उपलब्ध करवाया गया। लेकिन दानियल इस बात को जानता था कि बाबुल का जो सर्वोत्तम, बाबुल की जो भोजन वस्तु है वो उन लोगों के लिए उचित नहीं है।
यहूदियों के लिए उचित नहीं है, क्योंकि यहूदियों को या यहूदियों के ऊपर तमाम तरह के प्रतिबंध परमेश्वर ने लगाए हैं। तो इन प्रतिबंधों के कारण वो भोजन खाना उचित नहीं था। दाऊद ने, दानियल ने फिर क्या किया, ये हम देखते हैं। दूसरी जो कथा मैं आपके सामने रखना चाहता हूं वो एक दृष्टांत है, एक चरित्र कथा है। वो हम देखते हैं लूका रचित सुसमाचार पंद्रहवें अध्याय में। मैंने दोनों को, ये दोनों जानबूझकर चुने हैं, क्योंकि ये दो, दोनों कहानियां, एक चरित्र कथा एक दृष्टांत, मसीही जगत के लिए जाने माने और जाने पहचाने दृष्टांत हैं। आ, ये हमको मिलता है लूका रचित शुभ संदेश पंद्रहवें अध्याय के ग्यारहवें पद से। लूका पंद्रह के ग्यारह में हम पढ़ते हैं, फिर प्रभु यीशु ने कहा, किसी मनुष्य के दो पुत्र थे, उनमें से छोटे पुत्र ने पिता से कहा कि हे पिताजी, संपत्ति में से जो हिस्सा मेरा है वो मुझे दे दीजिए। उस पिता ने उनको, मतलब दोनों बेटों को अपनी संपत्ति बांट दी। ठीक है, तो अब जब हम प्रभु के वचन से इस तरह से आ, एक चरित्र कथा और एक दृष्टांत जब हमने पढ़ा, तब पहला प्रश्न जो हमें इसमें से पूछना है वो ये है कि ये जो दो कथाएँ मैंने पढ़ी हैं, इनमें कोई शाश्वत सत्य छुपा हुआ है क्या? ऐसा सत्य जो हर युग और हर काल में होता आया है, हो रहा है और होगा। मेरा उत्तर है, प्रिय भाई और बहनों, एक क्षण आप जरा सोचिए, दोनों कहानियों में कोई शाश्वत सत्य छुपा तो नहीं। इस तरह से थोड़ा सा माइंड को एक्सरसाइज दे दीजिए, एकदम से उत्तर ना आए कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन एक्सरसाइज करना अपने आप में उपयोगी है। उत्तर यह है कि इन, इस चरित्र कथा में और इस दृष्टांत में कई शाश्वत सत्य छुपे हुए हैं। दानियल की जो कहानी है उसमें ये शाश्वत सत्य छुपा हुआ है कि दुनिया परमेश्वर के बच्चों के ऊपर राज्य करना चाहती है। नबूकदनेस्सर यहूदियों के ऊपर राज्य करना चाहता था, लेकिन यहूदियों के ऊपर राज्य करने के लिए उसने सोचा यदि हम विदेशी लोग राज्य करेंगे तो वे लोग बलवा करेंगे, इस कारण मैं यहूदियों को ट्रेनिंग देकर अपने लिए राज्य करवाऊँगा, और जब यहूदियों को ट्रेनिंग देके मैं अपने लिए राज्य करवाऊँगा तो यहूदियों को पता भी नहीं चलेगा कि उनके ऊपर एक विदेशी राज्य राज्य कर रहा है। यह शाश्वत सत्य आज भी है। बहुत सारे विश्वासियों के जीवन में अन्य विश्वासी लोग दुनिया के लिए राज्य करते हैं, या दूसरे तरीके से कहा जाए तो बहुत सारे विश्वासियों के मन को इस संसार ने या शैतान ने घेर लिया है, गुलाम बना दिया है। और ये जो मसीही लोग हैं ये अपनी गलत शिक्षा के द्वारा अन्य मसीहियों के ऊपर राज्य करते हैं, और इस तरह से मसीहियों को पता भी नहीं चलता है कि उनको जो शिक्षाएँ दी जा रही हैं, उनको जो दिशा दी जा रही है प्रभु के वचन के नाम पर, ये प्रभु के वचन की शिक्षा नहीं है, संसार की शिक्षा है, संसार की दिशा है, शैतान की शिक्षा है, शैतान की दिशा है। और इस कारण दानियल की कथा, चरित्र कथा से हम ये शाश्वत सत्य पढ़ते हैं, समझते हैं कि दुनिया हमेशा हमारे ही लोगों का उपयोग करके हमको गलत रास्ते पर ले जाने की कोशिश करेगी। माँ-बाप जब दानियल की कथा बच्चों को सुनाते हैं तो यदि ये शाश्वत सत्य पहचान कर अपने बच्चों को नहीं बताते हैं तो दानियल की कहानी सुनाने और हितोपदेश की कहानी सुनाने या तेनालीराम की कहानी सुनाने में कोई अंतर नहीं है। तेनालीराम की कहानी सुनी, अकबर बीरबल की कहानी सुनी, दानियल की कहानी सुनी, अंतर कुछ भी नहीं है। ये नहीं है परमेश्वर का वचन बच्चों को सिखाने का तरीका ये नहीं है। तरीका यह है कि इन कथाओं में जो पाठ छुपा हुआ है उसको ढूंढ कर निकालें, उसको नोट करें जिससे कि हम भूल न जाएँ, और वो कथा के साथ-साथ अपने बच्चों को सिखाते चले जाएँ। अब आते हैं उड़ाऊ पुत्र पर। उड़ाऊ पुत्र की कहानी में किसी तरह का शाश्वत सत्य, हाँ उसके पहले एक बात मैं बता दूँ, इसलिए अपने बच्चों को अलर्ट कीजिए, बेटा बिटिया एक मसीही मित्र तुमसे यदि कुछ करने को कहता है तो इस आधार पर निर्णय मत ले लेना कि वो मसीही मित्र है। तुमको इस आधार पर निर्णय लेना चाहिए जो कि पहला कुरिन्थियों दस में दिया हुआ है, चाहे तुम खाओ या पियो या जो कुछ करो वो परमेश्वर के नाम की महिमा के लिए करो। इस कारण कल को यदि कोई मसीही मित्र आकर तुमसे कहता है कि अरे सब तो स्मोक करते हैं, तुम भी कर लो, मैं भी तो करता हूँ, क्या नुकसान है? यदि कोई मसीही मित्र आके कहता है अरे सबके सब तो क्लास छोड़ के पिक्चर देने के देखने जाते हैं, मैं भी तो जाता हूँ, तुम भी चलो। अरे सब लोग अश्लील चुटकुले एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं, मैं भी तो शेयर करता हूँ, तो तुम भी ऐसा करो। तो इस बात को याद रखना बेटा या बेटी कि तुम्हारा मसीही मित्र क्या कहता है, इसके आधार पर तुम्हारा निर्णय नहीं होना चाहिए। तुम्हारा निर्णय इस आधार पर होना चाहिए कि प्रभु का वचन क्या कहता है, और प्रभु का वचन तुमको याद दिलाता है, चाहे कुछ भी खाओ चाहे कुछ भी पियो, वो प्रभु के नाम की महिमा के लिए करो। इस कारण ये भी जरूरी है कि मसीही माँ-बाप इन आवश्यक पदों को ढूंढ ढांड कर अपनी डायरी में नोट करें। पहले माँ-बाप उसको याद करें और उसके बाद बच्चों को भी ये शिक्षा देनी पड़े, उसके पहले ही बच्चों को ये पद याद दिलवा दें, याद करवा दें। आप कहेंगे ब्रदर ये तो बहुत कठिन काम है, तो आप क्या सोच रहे हैं कि आ, बच्चों को पालना, खासकर एक मसीही परिवार में बच्चों को पालना, ये आपके गली में कुत्ते जो पिल्ले देते हैं या कुतिया जो पिल्ले देती है, आपको लगता है क्या कि ये दोनों एक ही लेवल पर रखे जा सकते हैं? अरे जानवरों के बच्चे पैदा होते ही अपने पैर पे खड़े हो जाते हैं, और ज्यादातर जानवरों के बच्चे जो है उनकी आँखें खुली रहती है, सिर्फ कुत्ते हैं जिनके पिल्लों की आँख एकदम से नहीं खुलती है, लेकिन इसके बावजूद उनको मालूम रहता है कि भोजन कहाँ है। मनुष्य का बच्चा पैदा होता है तो पैर पर नहीं खड़ा हो सकता है, चल नहीं सकता है, मल विसर्जन जो है उसको नहीं मालूम कहाँ करना है, मूत्र विसर्जन कहाँ करना है, उसको कुछ भी तो नहीं मालूम है, वो भोजन खा नहीं सकता है। और जैसे जैसे बड़ा होता चला जाता है, कितने साल लगते हैं उसको सामान्य होने में। और इसलिए मैं याद दिलाना चाहता हूँ, यदि आप कहें कि ब्रदर या शास्त्री अंकल इस तरह से प्रभु के वचन से पाठ सीखना और उसके बाद उनको आ, आ, उसके लिए सही पदों को ढूंढ निकालना, उन पदों को याद करना, ये कोई, ये तो बहुत कठिन बात है। तो मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूँ, आपके बच्चे और आपकी गली में जो कुत्तों के पिल्ले हैं, बिल्ली के बच्चे हैं, मुर्गियों के जो चूजे हैं, उनमें और आपके बच्चों में बहुत फर्क है। अपने हम में से अधिकतर लोग एक बार बच्चे पैदा हो जाते हैं तो उनको ऐसा ही छोड़ देते हैं जैसे ये जानवर अपने बच्चों को छोड़ देते हैं। और उसका परिणाम क्या होता है कि बच्चे जब बड़े होते हैं तब सर पीट लेते हैं, लेकिन वो कहावत है ना कि अब पछताए तो होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। इसलिए आज जो माँ-बाप और जो लोग शादी कर चुके हैं, माँ-बाप बनने के रास्ते पर हैं और जो शादी करने जा रहे हैं, उन सबको मैं याद दिलाना चाहता हूं, मसीही परिवार में बच्चों का पालन कोई हंसी मजाक नहीं है। ये एक बहुत कठिन कार्य है, लेकिन हम में से ज्यादातर लोग इस मामले में बहुत लापरवाही दिखाते हैं। मैं सिर्फ एक सैद्धांतिक उपदेश नहीं दे रहा, ये बात भी मैं याद दिला दूं। मेरे बच्चे जब पैदा हुए तब से ये सारे काम मैं उनके लिए करता आया था, और मेरा अनुमान है कि बच्चे जब कॉलेज फर्स्ट ईयर में थे या इवन सेकेंड ईयर थे, तब तक मैं उनको कहानी सुनाता था। डाइनिंग टेबल पर जब खाना हो जाता था तो अचानक मांग हो जाती थी कि डैड अब एक कहानी हो जाए, और मैंने सु-, कहानियां सुनाई। मेरे बच्चे कॉलेज में थे तब तक, ये कोई आसान काम नहीं था। कहाँ से लाएंगे इतनी कहानियां? बाइबल में तो सब मिलाकर इवन 300 चरित्र कथाएं और उपमाएं नहीं हैं जो साल में खत्म हो जाएंगे, फिर आप कहाँ से लाएंगे? मैंने अपने आप कहानियों की रचना शुरू की, और वो भी कई प्रकार की कहानियों की रचना। लेकिन विशेष बात यह है कि हर कहानी के पीछे एक पाठ छुपा हुआ था। आप कहेंगे कि आप तो बड़े आदर्श पिता हैं। जी नहीं, हम में से कोई भी शत प्रतिशत आदर्श नहीं हो सकता। और मेरे कहने का मतलब ये नहीं है कि मैं एक आदर्श पिता था, लेकिन मेरे कहने का ये मतलब है कि मैं आपको जो उपदेश दे रहा हूं उसका पालन मैंने अपने जीवन में स्वयं किया था। इस कारण मैं, आ, आपको ये उपदेश दे रहा हूं। और मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि आज भी मैं अक्सर अपने बच्चों को उनको नैतिक उपदेश देने के लिए कहानी या चुटकुले या प्रोत्साहन देने वाली सामग्री भेजता हूँ अभी भी, जो अपने आप में कोई आसान काम नहीं है, लेकिन करता हूँ। एक आदर्श पिता होने के कारण नहीं, लेकिन इसलिए कि प्रभु की जो बुलाहट है बच्चों को नैतिक शिक्षा देने के लिए, और उसमें कथा कहानियों का जो रोल है उसको मैंने बहुत पहले पहचान लिया था। अब आते हैं उड़ाऊ पुत्र पर। उड़ाऊ पुत्र की कहानी में कोई शाश्वत सत्य छुपा हुआ है क्या? बहुत बड़े कई शाश्वत सत्य छुपे हुए हैं, जिसमें पहला शाश्वत सत्य यह है कि हम सबके परिवारों में इस तरह का कोई ना कोई बच्चा या बच्ची निकल आएगी जो माँ-बाप से बलवा करेंगे, रिबेल करेंगे, और रिबेल करके इस तरह का कोई ना कोई प्रश्न पूछेंगे या निर्णय उनके सामने रखेंगे जो सही नहीं है, जो अनिष्टकारी है। उड़ाऊ पुत्र अपने पिता की मृत्यु से पहले ही उसने पिता से कह दिया कि प्रॉपर्टी में, अभी अपन ने वो पढ़ा था, लूका रचित सुसमाचार पंद्रहवें अध्याय के ग्यारह और बारह में हमने पढ़ा। बारह में हमने पढ़ा, छोटे ने पिता से कहा कि पिताजी संपत्ति में जो मेरा भाग है वो मुझे दे दीजिए। यहाँ एक गलत बात यह है कि उस जमाने में संपत्ति का बंटवारा सिर्फ पिता की मृत्यु के बाद होता था, और यहाँ हम देखते हैं कि उसके पिता एकदम स्वस्थ थे, क्योंकि जब वो गया और वापस आया तब भी पिता इतने स्वस्थ थे कि भागकर अपने बेटे के पास पहुँचे। तो पिताजी की मृत्यु नहीं हुई है, ना ही वो उन्होंने मृत्यु से पहले खटिया पकड़ ली है, लेकिन ऐसे पिता से बड़ी धृष्टता के साथ कहता है कि संपत्ति में मेरा जो हिस्सा है, संपत्ति में उसका हिस्सा कहाँ से आया? वो तो कल का पैदा हुआ लौंडा है। ज्यादा से ज्यादा घर की जो संपत्ति है उसमें उसने हो सकता है कि भेड़ बकरियों को चराने के लिए कुछ मदद की हो। संपत्ति तो पिता की है, और जब पिताजी गुजर जाएँगे तब उसमें से एक हिस्सा मिलेगा, तब वो उस संपत्ति के साथ मेहनत करके और पैसा कमाएगा। तो इसलिए उसने जो कुछ कहा वो बड़ी अनहोनी थी।
उसके पिता ने जो भी निर्णय लिया उसके पीछे कारण कुछ और थे, लेकिन यहाँ जितने माँ-बाप हैं जो प्रभु का वचन सुन रहे हैं, उनको मैं याद दिलाना चाहता हूँ, मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, आपके बच्चों को आपने दुनिया के हिसाब से और प्रभु के वचन के हिसाब से हो सकता है कि सर्वोत्तम तालीम दी हो, प्रभु करे कि ऐसा हो, लेकिन सर्वोत्तम तालीम के बाद भी इस बात की संभावना है कि आपका एक बच्चा या एक से अधिक बच्चे आपने जो तालीम दी है उससे बलवा करें। इसकी बहुत अधिक संभावना है कि वे बलवा करें। उदाहरण के लिए हो सकता है कल को आपका लड़का आके कहे कि मेरे साथ एक गैर मसीही लड़की पढ़ती है, मैं उससे शादी करना चाहता हूं। मेरे साथ एक गैर मसीही लड़का पढ़ता है, उससे मैं शादी करना चाहता हूं। या आ, फेसबुक पर मेरी चैटिंग एक लौंडे से या लौंडिया से हो रही थी और अब उस गैर मसीही लौंडे से या लौंडिया से मैं शादी करने जा रहा हूं। तो उड़ाऊ पुत्र की जो घटना है उसमें उससे हम ये समझते हैं कि हर मसीही परिवार में संभावना है कि बच्चे आपसे बलवा करें और इस तरह की मांग करें या इस तरह के की समस्या आपके सामने रखें जिसका जिसका उस परिवार में होना नहीं चाहिए, लेकिन होगा। ये एक शाश्वत प्रभु के वचन का एक शाश्वत नियम है, प्रिंसिपल है, शाश्वत सच्चाई है। जरा बताइए, कल को यदि आपका लड़का या आपकी लड़की आकर आपसे कहता है, पापा, मम्मी, मैं एक गैर मसीही व्यक्ति से शादी करना चाहती हूं, आपकी प्रतिक्रिया क्या होगी? मैंने बहुत परिवारों में माँ-बाप की प्रतिक्रिया देखी है। कुछ लोग क्या करते हैं, लड़की ने आके कहा कि मैं एक गैर मसीह से शादी करना चाहती हूं, तुरंत पकड़ के उसको जो है कमरे में बंद कर दिया। बंद कर दिया तो आपने तो अपने हिसाब से समस्या का हल निकाल दिया, लेकिन वो लड़की जो 20 की है या 22 की है, कितने साल उसको बंद रखेंगे? भारतीयों की औसत उम्र अब तो 60, 70, 80 हो गई है, तो इस 20 साल की लड़की को अगले 60 साल आप कमरे में बंद रखेंगे क्या?
यह तो कोई सॉल्यूशन नहीं हुआ। आप कहेंगे कि चार दिन में उसकी हवा निकल जाएगी, ये आपकी गलतफहमी है। आजकल के जमाने के बच्चों को इस तरह का ट्रीटमेंट दिया जाए तो उनके मन में आपके विरुद्ध जो बलवा है वो और अधिक बढ़ जाएगा। यदि आप चिल्लाते हैं उसके ऊपर, कोई असर नहीं होगा, कोई असर नहीं होगा। हो सकता है आपके डर के मारे वो चुप रहे, लेकिन जब मौका मिलेगा तो वो लड़का या लड़की जो है जाकर अपने प्रेमी या प्रेमिका से शादी कर लेगा। यदि आप एक माँ हैं, आपका बेटा या बेटी आपसे आके ये बात कहता है और यदि आप तुरंत उसके ऊपर चिल्लाने लगते हैं, तुरंत उससे नाराज हो जाते हैं, उससे बातचीत करना बंद कर देते हैं, आप समस्या का हल नहीं कर रहे, बल्कि आप समस्या को और अधिक जटिल कर रहे हैं। और मैं ऐसे बहुत सारे माँ-बाप को जानता हूँ जिन्होंने जब समस्या उनके सामने आ गई, समस्या को वो लोग हल कर सकते थे और समस्या को हल करने के लिए उनके पास पर्याप्त समय था, लेकिन उन्होंने हल नहीं किया। और इस कारण क्या हुआ, बेटा या बेटी माँ-बाप को छोड़कर घर से चले गए। बहुत सारे उदाहरण मैं जानता हूँ। आज जितने माँ-बाप प्रभु का वचन सुन रहे हैं, उन सबको मैं चेतावनी देना चाहता हूँ। उड़ाओ पुत्र की कहानी जो है उसमें हम ये शाश्वत सत्य देखते हैं कि कुछ बच्चे जरूर अपने माँ-बाप से बलवा करेंगे और जब अपने माँ-बाप से बलवा करेंगे तब उस बच्चे को सही रीति से हैंडल करना है। चिल्लाने से कुछ नहीं होगा, नाराज होने से कुछ नहीं होगा, लड़के या लड़की को पकड़ के कमरे में बंद कर देने से कुछ नहीं होगा। अपने बच्चे को पहले तो समझिए और बच्चे को समझने के बाद उस बच्चे का जो मन है, उस बच्चे की जो सोच है, उस बच्चे की जो अंडरस्टैंडिंग है, उस हिसाब से इलाज कीजिए। यदि जिस तरह से आपके बच्चे के साथ आपका कम्युनिकेशन होना चाहिए, उस तरह से यदि आपका कम्युनिकेशन है तो आपका, आपकी प्रतिक्रिया ये होनी चाहिए, बेटा या बेटी, अच्छा हुआ कि तुमने आके पापा को या मम्मी को बता दिया। तुम्हारी सारी समस्याएँ हमारे अलावा किसको बताओगे? तुम्हारी सारी जरूरतें हमारे अलावा किसको बताओगे? लेकिन तुमने अभी जो बात बताई है उसमें कुछ अड़चने हैं। जबरदस्ती बच्चों के ऊपर चिल्लाएँ नहीं, उनको समझाएँ। यदि उनमें पहले से समझ होती तो वे इस तरह का गलत निर्णय नहीं लेते। आप कहेंगे मैंने तो उसको प्रभु के वचन की बहुत शिक्षा दी है। अरे तुम्हारे सामने दिख रहा है कि तुमने जो शिक्षा दी है उसका असर नहीं हुआ है, इसलिए कहीं तो तुमसे चूक हुई है। इस कारण कहाँ चूक हुई है ये सोचने के बदले अब हमको ये सोचना चाहिए कि किस तरह से समस्या का हल निकाला जाए। तो बेटे या बेटी से कहिए कि एक काम करो, तुमने हमको बता दिया है और तुमने बताया उस समय जिस टेंशन के साथ तुम बता रहे थे उससे हमको यह स्पष्ट है कि तुम्हारे मन में भी तमाम तरह की शंकाएँ हैं, इसलिए एक काम करो, जल्दबाजी मत करो, अपन इस पूरी समस्या को एक एक करके पॉइंट बाय पॉइंट विश्लेषण करेंगे। इस तरह से जब आप अपने बच्चे से बोलेंगे तो वो तैयार हो जाएगा, बिल्कुल तैयार हो जाएगा। और फिर बिना जल्दबाजी, बिना डांटे डपटे एक एक करके अपने बच्चे या बच्ची से बातचीत कीजिए, उससे पूछिए कि तुम ये जो कर रहे हो इससे परमेश्वर के नाम की महिमा कैसे होगी? तुम तो एक born अगेन विश्वासी हो, तुम ये जो कर रहे हो इससे परमेश्वर के नाम की महिमा कैसे होगी? और एक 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 करके बहुत ही धैर्य के साथ, जल्दबाजी किए बिना बच्चे से प्रश्न पूछिए। हम में से लेकिन ज्यादातर लोग इतने मूर्ख हैं कि जो प्रश्न पूछना चाहिए उसके बदले हम पचास प्रकार के उल्टे सीधे प्रश्न उनसे पूछते हैं। पचास प्रकार के उल्टे सीधे प्रश्न इसलिए पूछते हैं कि हमने कभी प्रभु के वचन की जो चरित्र कथाएँ हैं उनका विश्लेषण नहीं किया, प्रभु के वचन में जो उपमा है उनका विश्लेषण नहीं किया, उसमें जो पाठ है इन पाठों का अध्ययन नहीं किया। बिना मेहनत के हम रिजल्ट चाहते हैं। हर लगे ना फिटकरी, रंग भी चोखा होए। पिछले हफ्ते मैंने बताया था जब मैं इलेवेंथ ए में था, हम लोग नाइन्थ थे, टेंथ थे, इलेवेंथ थे, सब में जो है स्कूल में जिस प्रतियोगिता में उतरते थे उसमें हमारा डंका बजता था। कई बार तो जब लोगों को पता चलता था कि ए सेक्शन वाले प्रतियोगिता में उतर रहे हैं तो वे लोग जो है वो अपनी पत्ती कटा के वहाँ से खिसक लेते थे कि नहीं, हम प्रतियोगिता में नहीं भाग लेंगे, हमें मालूम है कि प्राइज किसको जाएगा। लेकिन आपको याद है जब मैं इलेवेंथ में था तब एक नाटक जिसका डायरेक्शन मैंने किया, इसलिए कि मैं नाटक के मामले में बहुत उम्दा था, बहुत आगे था, साहित्यिक कार्यक्रम में मैं बहुत आगे था। और एक ऐसा नाटक जिसमें हमें निश्चित रूप से प्रथम पुरस्कार मिलना था, उसमें ना केवल हम लोग फेल हो गए, बल्कि वहाँ स्टेज पर इतना नाटक हुआ कि हम मुँह छुपाकर चोरों के समान वहाँ से भाग गए, सिर्फ एक लौंडिया के कारण, जिसको जब बताया गया था कि प्रभु के, जिसको बताया गया था कि भाई तुमको जो पोर्शन दिया गया है उसको याद करके आओ, बाकी सब लोग याद करके आते हैं, और उसके बाद जो प्रैक्टिस हो रहा है उस प्रैक्टिस में उस पोर्शन का अब जो अभिनय की प्रैक्टिस करो। जब वो प्रैक्टिस के लिए आई तो हमको शर्म आती है, हम वहाँ बोल लेंगे। जीवन में जहाँ भी चैलेंज होता है वहाँ कोई कार्य अनायास नहीं होता है, बिना प्रैक्टिस के नहीं होता है। हम में से ज्यादातर माँ-बाप जब बच्चे अपनी समस्या लेकर आते हैं, कितनी भी विकट समस्या क्यों न हो, उस समस्या का हल निकालने के बदले चिल्लाने लगते हैं, बच्चों से नाराज हो जाते हैं, कई लोग पकड़ के बच्चों को कमरे में बंद कर देते हैं, उनका मोबाइल छीना लेते हैं, ये सारा कार्य करते हैं जिससे कोई हल नहीं निकलता, बल्कि बच्चे के मन में जो बलवा है, जो रिबेलियन है, वो और मजबूत हो जाता है। हम लोग इसलिए करते हैं कि हमने उस लौंडिया के समान होमवर्क नहीं किया, वहाँ जाके देख लेंगे, वहाँ जाके देख लेंगे। फाइनली क्या हुआ, जब हम नाटक के लिए स्टेज पे गए तो सबने अपना अपना रोल अदा किया और उस लौंडिया के मुँह में शब्द नहीं आए, वहाँ खड़े होकर रो पड़ी। तो हम नाटक करने गए थे, वहाँ और नाटक हो गया हम सबका, और मेरा तो नाम चलता था। और जब सबके सामने ये नाटक हो गया, मैं किस मुँह से लोगों को अपना मुँह दिखाता, इसलिए मुँह छुपा के भागा मैं वहाँ से।
मैं सबको याद दिलाना चाहता हूँ, अपने बच्चों से जब वे कोई गलत चुनाव करते हैं तो बच्चों को गलत चुनाव से सही चुनाव तक लाने का रास्ता क्रोध नहीं है, मारपीट नहीं है, उनसे बातचीत करना बंद कर देना नहीं है, उनको पकड़ के कमरे में बंद कर देना नहीं है। बच्चे जब कोई गलत चॉइस करते हैं या करना चाहते हैं और यदि आकर हमसे बोल देते हैं तो हमें तो प्रभु के सामने साष्टांग गिरकर प्रभु को धन्यवाद और स्तुति देना चाहिए कि हे प्रभु, मेरा बच्चा ये बच्ची चाहती तो मुझे बताए बिना ये गलत कार्य कर सकता था, लेकिन प्रभु आपने उस बच्चे को इतनी अंतर्दृष्टि दी कि मुझे आकर बता दे। भले ही उसने रिबेलियन के साथ बताया हो, लेकिन बता तो दिया, और इस कारण प्रभु अब मैं उस आपकी मदद से उसका हल निकालने की कोशिश कर सकता हूँ। यदि ब-, मुझे बताए बिना उसने ऐसा कर दिया होता तो मैं तो कु-, उस घटना के घट जाने के बाद कुछ नहीं कर सकता था। आपको धन्यवाद देना चाहिए। तो मेरे प्रिय भाई और बहनों, प्रभु के वचन की जो चरित्र कथाएँ हैं, प्रभु के वचन में जो उपमाएँ हैं या जो काल्पनिक कथाएँ हैं, उनको पढ़ते समय कई सारे प्रश्न पूछने हैं, जिसमें पहला प्रश्न है कि इसमें कोई शाश्वत सत्य छुपा हुआ है क्या? दानियल की पुस्तक में, दानियल की कहानी में शाश्वत सत्य छुपा हुआ है कि दुनिया हमारे बच्चों को, मसीही बच्चों को मसीहियों के द्वारा ही गलत रास्ते पर ले जाएगी। उड़ाऊ पुत्र की कहानी में यह शाश्वत सच्चाई छुपी हुई है कि हमारे बच्चे छोटे या बड़े तरीके से रिबेल करेंगे, हमारे विरुद्ध बलवा करेंगे। दानियल की कहानी हमको ये याद दिलाती है कि यदि माँ-बाप सही शिक्षा देते हैं तो इस बात की संभावना है कि जब बच्चे अपने पैर पर खड़े हो जाएँगे तब उनके सामने यदि कोई समस्या आती है तो वे उस समस्या का हल परमेश्वर के वचन के आधार पर निकालेंगे। उड़ाऊ पुत्र की कहानी हमको ये याद दिलाती है कि बच्चे जब बलवा करते हैं तब बलवे का हल ये नहीं है कि हम चिल्लाएँ, डांटें, कमरे में बंद करें, बल्कि बच्चे के नेचर को समझकर, बच्चे के स्वभाव को समझकर, बच्चे की अंडरस्टैंडिंग को समझकर उसके हिसाब से हल किया जाए।
उड़ाऊ पुत्र के पिता इतने धनी थे कि छोटे बेटे का हिस्सा बांट कर छोटे बच्चे, बेटे को देने के बाद भी वे करोड़पति के करोड़पति थे और करोड़पति ही रहे। लेकिन पिता ये चाहते थे कि बेटा निश्चित रूप से कंगाल हो जाए, भिखारी हो जाए, सुअरों को चराए और इस बात को समझ ले कि पिता के विरुद्ध बलवा करने के द्वारा वो जिस अति महान जीवन के ख्याली पुलाव पका रहा है, वो पुलाव नहीं, जली हुई रोटी है। और पिता को यह मालूम था कि मैंने अपने बेटे से इतना अथाह स्नेह किया है कि जब वो कंगाल हो जाएगा, जब वो नंगा हो जाएगा, तब निश्चित रूप से वो मेरे पास वापस आएगा। अपने बच्चे को उस पिता ने पहचाना था और इसलिए अपने बच्चे को पहचानने के कारण उस करोड़पति पिता ने प्रॉपर्टी में से एक हिस्सा दे दिया। जैसा पिता ने अपने बच्चे के बारे में सोचा वैसा हुआ या नहीं हुआ? बिल्कुल वैसा ही हुआ। पिता को मालूम था कि इसने तो धनी परिवार में जन्म लिया है, मेहनत मजदूरी नहीं की है, इसलिए इसको ऐसा लगेगा कि पैसा तो शाश्वत है। वो ये नहीं जानता कि पैसा नश्वर है। एग्जैक्टली ऐसा ही हुआ। उसने पैसा इन्वेस्ट करने के बदले पैसा उड़ा दिया, नंगा हो गया, भूखा हो गया, और इसके साथ साथ अकाल पड़ गया, फोड़े पे फुंसी वाली बात, अकाल भी पड़ गया। यहूदी लोग जिस जानवर से सबसे अधिक घृणा करते थे वो था सुअर। सुअर चराने का काम उसको लेना पड़ा। सुअर को जो फली खिलाई जाती थी, जो इतना मिर्च समान होता है कि उसको सिर्फ सुअर खा सकता है, वो खाना चाहता था, उसको भी कोई नहीं देता था। ये फली राजस्थान इलाके में बहुत होती है। आ, राजस्थान इलाके में झाड़ियां होती हैं जिसमें आम, आ, एक मिनट मैं जरा ऑफ कर दूं। हाँ, राजस्थान इलाके में आ, एक प्रकार की फली, एक प्रकार की झाड़ी होती है जिसमें लंबी फली लगती है, और आप में से किसी ने अपने बचपन में उस फली को मुंह में काटा हो या चबाया हो, राजस्थान के अलावा किस इलाके में होता है ये मुझे नहीं मालूम। मेरा बचपन आ, जो राजस्थान में बीता था तब की मुझे याद है। आ, चंबल इलाके में मैंने इसे नहीं देखा है, पता नहीं उत्तर भारत में और कहाँ होता है। उस फली को सुअर के अलावा और कोई जानवर नहीं खा पाता है।
ऐसी फली जो सुअरों को खिलाई जाती थी वो खाने को मिल जाए, वो भी कोई नहीं देता था। तब उसको अकल आई कि मेरे बाप के घर में इतना भोजन है कि नौकर खाने के बाद फेंक देते हैं। यहाँ जो है मैं सेठ के पैर पकड़ रहा हूँ और वो मुझे सुअर का खाना तक नहीं दे रहा है। मैं अपने पिता के घर में जाऊँगा तो वहाँ नौकर की यदि जो है नौकर के रूप में मुझे रख लेंगे, गुलाम के रूप में रख लेंगे, तो मुझे जीवन में फिर और कुछ नहीं चाहिए होगा। पिता ने अपने बेटे को सही रीति से समझा था। आप पूछेंगे शास्त्री अंकल आप कैसे कह सकते हैं कि पिता ने बेटे को समझा था? आज लूका रचित सुसमाचार पंद्रहवें अध्याय के ग्यारह को उठाकर पढ़कर देखें। उसके बीसवें पद में हम देखते हैं, लूका ग्यारह, लूका पंद्रह के बीस में, तब वह उठकर अपने पिता के पास चला गया। वो अभी दूर ही था कि उसके पिता ने उसे देखकर तरस खाया। एक बात बताइए, उड़ाऊ पुत्र के पिता बहुत व्यस्त व्यक्ति थे और यदि उनको ये उम्मीद थी कि बेटा वापस आएगा तो वे जो है एक नौकर से कह सकते थे या रोज एक नौकर या चौकीदार खड़ा कर सकते थे, देखना छोटा बेटा जो है या छोटू जब आएगा तो मुझे खबर देना। नहीं, यहाँ लिखा है वो अभी दूर ही था कि पिता ने उसे देखकर तरस खाया। याद रखें, जो आदमी सुअर चराता था, जिसको सुअर की फली खाने को नहीं मिलती थी, उसको नहाने, कपड़े बदलने, बाल कटवाने, दाढ़ी बनवाने, इन चीजों के लिए कोई अवसर नहीं मिला होगा। और जब वो आया था तो मैले कुचैले काले मांस के एक लोथड़े के अलावा कुछ नहीं था। और उसको दूर से ही देख के पिताजी ने पहचान लिया कि ये मेरा बेटा है। क्यों? इसलिए कि वो पिता अपने बेटे के स्वभाव को जानते थे, इसलिए उनको मालूम था कि वो वापस आएगा। और चूँकि वो वापस आएगा और जब वो आएगा तो वो ऐसी हालत में आएगा, पिता को मालूम था, इसलिए पिता ने उसको देखा, पहचाना, तरस खाया, दौड़कर उसे गले लगा, लगाया।
और बहुत चूमा। सोच नहीं सकते हैं, मतलब जो इतना गंदा और मैला कुचैला है, उस, उस बेटे को दौड़कर गले लगाकर चूमा, ऐसा कोई कर सकता है क्या? क्योंकि उसके सारे शरीर से बास आ रही होगी। पिता ये भी तो कर सकते थे कि एक नौकर से कहते कि देखो उसको सीधे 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 स्नान घर में ले जाओ, पहले उसकी हजामत बनाओ, बाल बाल काटो, नाखून काटो, रगड़ रगड़ के उसका स्नान करवाओ, उसके बाद साफ कपड़े पहनाओ और फिर मेरे सामने हाजिर करो, क्योंकि करोड़पति पिता था, वो ये आज्ञा दे सकता था। नो, उस पिता ने दूर से उस मैले कुचैले काले लंबे बाल वाले बेटे को देखा, उस पर तरस खाया। हम में से कितने लोग हैं जो अपने बच्चों को या बच्चों पर तरस खाते हैं? बच्चा आकर यदि कोई हमसे गलत बात बोलता है कि मैं ऐसा करने जा रहा हूं, तो जो माँ-बाप उस बच्चे से बोलना बंद कर देते हैं, जो उसको कमरे में बंद कर देते हैं, जो उसके साथ मारपीट करते हैं, ऐसे माँ-बाप समय आने पर बच्चे पर तरस भी नहीं दिखा सकते। ये मैं याद दिलाना चाहता हूं। ये सारी बातें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। आज मैं सिर्फ एक पॉइंट कवर, कवर कर पाया, प्रभु ने मदद की तो अगले हफ्ते हम करेंगे, लेकिन मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूं। उड़ाऊ पुत्र जो इतने दूर से वापस आया था, उसके ऊपर उस पिता ने गुस्सा होने के बदले तरस खाया। जानते हैं क्यों? उसने तो कुछ बोला ही नहीं था, बिना बोले तरस क्यों खाया? उसने तो उसको तो बोलने का भी मौका नहीं दिया, फिर क्यों तरस खाया? क्यों दौड़ के गए? क्यों इस गंदे मैले कुचैले मांस के लोथड़े को गले लगाया? क्यों उसको चूमा? ये सब जो है हमको सोच लेना चाहिए। अंग्रेजी ट्रांसलेशन में ये कहा गया है कि पिता बेटे के गले पे गिर पड़े। संभावना है कि वो सही हो, मैं चेक नहीं कर पाया ग्रीक में, लेकिन हो सकता है वो सही हो। तो मतलब उस क-, मैले कुचैले मांस के बदबूदार लोथड़े पर पिता गिर पड़े, उसके गर्दन पर, उसको चूमा।
उसको कुछ बोलने नहीं दिया। क्यों? इसलिए कि पिता अपने बेटे को जानते थे और इसलिए जानबूझकर पिता ने उस बेटे को ये प्रयोग करने दिया, जिसके कारण वो सदा सर्वदा के लिए इस गलती से बचा रहे। ये मैं याद दिलाना चाहता हूँ। आज जितने लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं, उन सब भाइयों और बहनों से मैं अनुरोध करना चाहता हूँ, प्रिय भाई, प्रिय बहन, मैं और आप जिस समाज में पले थे उसकी तुलना में आज का समाज बहुत कठिन समाज है। इस समाज में चारों ओर भेड़िए ही भेड़िए घूम रहे हैं। ये हमारे बच्चों को शिकार करके ले जाकर फाड़ खाना चाहते हैं। इस बात को समझना हमारे लिए जरूरी है। और यदि ये भेड़िए हमारे बच्चों को शिकार करके ले जाते हैं तो वो इसलिए कि हमने कभी अपने बच्चों को यह नहीं बताया है। भजन, एक भजन है जो इस बात को कहता है कि उन्होंने मेरे पैर के लिए जाल बिछाया। आज जरा ढूंढ कर आइए। प्रभु ने मदद की तो अगले हफ्ते हम उस पद को भी देखेंगे। उन्होंने मेरे पैर के लिए जाल बिछाया है। अपने बच्चों को बताइए कि दुनिया हमारे लिए शिकार, शिकारी जिस तरह से जाल बिछाता है जानवरों के लिए, उसी तरह दुनिया मनुष्यों के लिए जाल बिछाती है, जिससे आपको फंसा कर आपकी हत्या कर दी जाए। फर्क यह है कि यहाँ कोई जाल नहीं है, वास्तविक जाल नहीं है। ये जाल व्हाट्सएप भी हो सकता है, ये जाल फेसबुक भी हो सकता है, ये जाल चैटिंग भी हो सकता है, ये जाल किसी मित्र के द्वारा भी हो सकता है। मैं ऐसे बहुत सारे बच्चों को जानता हूँ जो फेसबुक के द्वारा इन भेड़ियों के चुंगल में फंस गए थे, व्हाट्सएप के द्वारा इन भेड़ियों की चुंगल में फंस गए, चैटिंग के द्वारा इन भेड़ियों के चुंगल में, चंगुल में फंस गए। फंसने से पहले या फंसते समय या फंसने के बाद उन्होंने अपने माँ-बाप को यह बात बताई, लेकिन उन बच्चों को उस जाल में से निकाल कर लाने के बदले अपनी कुंठा में, अपने फ्रस्ट्रेशन में उन माँ-बाप ने उन बच्चों से जो व्यवहार किया, उस व्यवहार के कारण बच्चे और उस दलदल में फंस गए।
प्रभु करे कि जो लोग आज प्रभु का वचन सुन रहे हैं, इनमें से किसी के जीवन में ऐसा ना हो। यदि ऐसा होता है तो बुद्धि और समझ के साथ अपने बच्चे के साथ व्यवहार कीजिए। क्लोजिंग में जो बच्चे प्रभु का वचन सुन रहे हैं, उन बच्चों से मैं एक बात कहना चाहता हूँ, और वो ये है, मेरे प्रिय बच्चों, तुम लोग एक बहुत कठिन समाज में रह रहे हो, जहाँ मनुष्यों का शिकार बहुत आम बात है। शिकार करके तुमको ले जाकर तुम्हारे शरीर का शोषण कर सकते हैं, तुम्हारे मन का शोषण कर सकते नहीं, करते हैं, मन का शोषण करते हैं, नशीली दवाओं का व्यापार करवाते हैं, चोरी चपाटी करवाते हैं, इस तरह से पचासों काम करते हैं। आज हिंदुस्तान में ऐसा अनुमान है कि दस लाखों में जो भिखारी लोग हैं, इनमें से बहुत सारे भिखारी बच्चों को उनके घर से अगवा करके, किडनैप करके ले जाके हाथ पैर तोड़कर उनको भिखारी बनाया गया है और उनको ये ज़िम्मेदारी दी गई है कि प्रतिदिन इतना पैसा भीख मांग के लाओ, नहीं तो अभी पिटाई होती है। ये सिर्फ़ एक उदाहरण मैं बता रहा हूँ मेरे प्रिय बच्चों। अनावश्यक दोस्ती, अनावश्यक बातों में मत फंसना। ये अनावश्यक बातें तुम्हारे जीवन को बर्बाद कर देंगी। अपने माँ बाप से बोलो, यदि तुमको लगता है कि माँ बाप समस्या का हल निकालने के बदले डांट डट करेंगे, तो किसी ऐसे अंकल से या आंटी से बोलो जो तुम्हारी मदद कर सकते हैं। यदि इस तरह का कोई व्यक्ति तुम्हारी जानकारी में नहीं है तो व्हाट्सएप पर मुझसे संपर्क करो, मैं तुम्हारी मदद करूँगा। मैं हर दिन बहुतों की मदद करता हूँ, तुम्हारी भी मदद करूँगा। मेरा नंबर नोट कर लो, मेरा नंबर है triple nine five one nine eight six nine zero. मैं दोबारा बोलता हूँ, triple nine five one nine eight six nine zero. Number यदि तुमसे मिस हो गया है, रणजीत अंकल से, जगवीर अंकल से पूछ लेना, नहीं तो रणजीत अंकल इसे या कोई तो भी इसे लाइव ब्रॉडकास्ट कर रहा है, यूट्यूब में जाकर इस वीडियो को देख लेना, इसके आखिर में यह नंबर तुमको मिल जाएगा। याद रखना, अपने जीवन को बर्बाद नहीं करना है।
ऐसा कोई काम नहीं करना है जो तुमको भारी मुसीबत में डाल देगा, क्योंकि एक बार ऐसी भारी मुसीबत में फंस जाते हैं तो ऐसा अनुमान है कि दस में से सिर्फ एक है जो बच पाता है, बाकी नौ की जिंदगी बर्बाद हो जाती है। माँ बाप से मैं याद दिलाना चाहता हूँ, माँ बाप को, यदि आपके जीवन में ऐसा हो चुका है तो इसमें आपकी भी गलती है और प्रतिदिन आपको प्रभु के सामने उस गलती के लिए प्रायश्चित करना होगा। यदि इस समय हो रहा है आपके बच्चे के साथ तो समझदारी से काम लें। यदि आपको लगता है कि आपकी कैसे बच्चे को हैंडल करना है आपको नहीं मालूम है, मुझसे संपर्क कीजिए, मैं आपको मार्गदर्शन दूँगा। इन सब बातों को समझने के लिए प्रभु हम सबकी मदद करे। शास्त्री जगवीर ने कमेंट बॉक्स में मेरा फोन नंबर पोस्ट कर दिया है, जिसे आप नोट कर सकते हैं। आज प्रभु ने इस तरह से जो मौका दिया उसके लिए मैं प्रभु का शुक्रगुजार हूँ और ग्वालियर में जो मंडली है उसका भी शुक्रगुजार हूँ।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।